बीएड डिग्रीधारियों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे शिक्षामित्र। कक्षा एक से पाँच तक की शिक्षक भर्ती में बीएड डिग्रीधारियों को शामिल करने की राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई की 28 जून 2018 की अधिसूचना पिछले महीने 11 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट से खारिज होने के बाद नए सिरे से कानूनी लड़ाई शुरू हो गई है। दोस्तों, एनसीटी के अधिसूचना के आधार पर उत्तर प्रदेश के परिषदीय स्कूलों में उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती के तहत चयनित बीएड डिग्रीधारियों को बाहर करने की मांग को लेकर शिक्षा मित्रों ने सर्वोच्च न्यायालय में 304 पेज की याचिका दायर की है। शिक्षा मित्रों का तर्क है कि वह प्राथमिक स्तर की शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट पास हैं। वह उनहत्तर हज़ार भर्ती के लिए 2019 में आयोजित शिक्षक भर्ती में 40 से 45 प्रतिशत अंक और अधिक प्राप्त करने वाले बत्तीस हज़ार छः सौ उनतीस अभ्यर्थियों में शामिल थे, लेकिन बीएड डिग्रीधारियों के उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में शामिल होने के कारण शिक्षक भर्ती परीक्षा में अभ्यर्थियों की संख्या और कट ऑफ बढ़ने के कारण उनका चयन नहीं हो सका था। अब चूँकि एनसीटी की अधिसूचना खारिज हो चुकी है, इसलिए उसके आधार पर बीएड डिग्रीधारियों का चयन स्वतः अर्थहीन हो जाता है। टेट पास पैंतालीस हज़ार शिक्षा मित्र। शिक्षा मित्रों का दावा है कि जुलाई 2017 में एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का सहायक अध्यापक पद पर समायोजन निरस्त होने के बाद बड़ी संख्या में शिक्षा मित्रों ने पढ़ाई करके टेट पास कर ली, लेकिन शिक्षक भर्ती के लिए अलग से परीक्षा लागू होने के कारण तकरीबन पैंतालीस हज़ार से अधिक टेट पास शिक्षा मित्र आज तक सहायक अध्यापक नहीं बन सके हैं।